Hello everyone, welcome back to the Saamajik Guru channel. आज हम करने जा रहे हैं class 7th के Maths का sample paper जो कि November 2022 के exams के लिए है और ये इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स के लिए है। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं पेपर पैटर्न किस तरीके का होने वाला है। तो पेपर आपको 40 मार्क्स का दिया जाएगा और टाइमिंग आपको डेढ़ घंटे की दी जाएगी, ठीक है। सारे क्वेश्चन जो है वो कंपलसरी है। जो क्वेश्चन वन है उसमें आपसे एट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि वन वन मार्क के हैं, ठीक है। जो क्वेश्चन टू है, ये ये तीनों question, question one, question two, question three part A से बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन टू जो है वो इसमें जो है वो चार आपसे ट्रू फॉल्स पूछे जाएंगे, वो भी वन वन मार्क के हैं। क्वेश्चन थ्री में आपसे चार फिल इन the blanks पूछे जाएंगे, वो भी वन वन मार्क के हैं, ठीक है। जो पार्ट बी है उसमें क्वेश्चन फोर टू इलेवन है, दो दो नंबर के क्वेश्चन है। और जो पार्ट सी है उसमें क्वेश्चन ट्वेल्व और थर्टीन है, दोनों क्वेश्चन जो है वो चार चार नंबर के हैं, ठीक है। तो आइए पेपर जो है वो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो पार्ट ए है उसमें आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, one of the equal angle of an isosceles triangle is forty five degree. तो बच्चों जैसा हमें पता है कि आइसोसेलेस ट्रायंगल की जो है वो दो एंगल जो है वो इक्वल होते हैं, ठीक है। तो दो जो इक्वल एंगल हमें दिया गया है तो वो कितना दिया गया है, वो दिया गया है हमें 45 डिग्री, ठीक है। और थर्ड साइड जो है वो हमें पता है, थर्ड एंगल जो है वो हमें पता नहीं है कि कितना है, और हमें पता है कि टोटल जो आ, कह सकते हो एंगल का सम होता है ट्रायंगल का वो 180 डिग्री होता है, ठीक है। तो 45 और 45 को प्लस किया तो कितना बन गया 90, ठीक है। यहाँ पे ये x हो गया 180 और ये जो 90 डिग्री है ये दूसरी साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो 180 में से 90 डिग्री माइनस किया तो कितना हो गया 90 डिग्री। That means हमारा करेक्ट आंसर जो है वो डी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसमें आपसे बोला गया है कि एक ट्रायंगल एबीसी है जिसमें एंगल ए 40 डिग्री का है, एंगल बी 55 डिग्री का है, एंगल सी फाइंड आउट करना है। सेम तरीके से होगा ये भी, ठीक है। तो एंगल जो है वो ए हमारा 40 डिग्री का है, एंगल बी जो है वो हमारा 55 डिग्री का है, एंगल सी हमें पता नहीं है, और टोटल जो सम होता है ट्रायंगल का वो 180 डिग्री होता है, ठीक है। तो जब 40 और 55 को प्लस किया तो कितना बन जाएगा 95 डिग्री, 95 डिग्री और angle C is equal to 180 degree हो जाएगा यहाँ पे। तो एंगल सी जो है वो 180 डिग्री में से जब आपने 95 डिग्री माइनस किया तो ये कितना हो जाएगा, 10 में से 5 गया 5 और यहाँ पे ये हो जाएगा आपका 85, ठीक है। तो ये 85 डिग्री जो है वो करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, if triangle ABC जो है वो एक्स वाई एक्स वाई जेड के कॉन्ग्रुएंट है तो बोला गया है कि which of the following is correct. तो इसमें से कौन सा जो है वो करेक्ट है, ठीक है। तो एंगल ए, यहाँ पर देखो जो एंगल ए होगा क्योंकि सीक्वेंस वाइज दिया हुआ है, ठीक है, तो कॉन्ग्रुएंसी जो है वो है, तो एंगल ए जो है ये वाला वो एंगल एक्स के इक्वल होगा, ठीक है, एंगल बी एंगल वाई के, एंगल सी जो है वो एंगल जेड के, तो हमारा करेक्ट ऑप्शन जो है वो सी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है which of the following is not a congruency rule for triangle. तो इसमें से कौन सा कॉन्ग्रुएंसी रूल नहीं है ट्रायंगल का, तो एंगल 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 जो है वो कॉन्ग्रुएंसी रूल नहीं होता। Which of the coefficient of x in expression eight minus x minus y, तो एक्स का एक्सप्रेशन बता, कोफिशिएंट बताना है, ठीक है। तो एक्स का कोफिशिएंट क्या होगा, तो माइनस एक्स लिखा है सिर्फ, तो यानी कुछ भी नहीं है तो वन हो जाएगा, और ये माइनस का साइन है आगे तो माइनस वन, ठीक है। अगला बोला है सम ऑफ एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, आपने इनको जो है वो टोटल करना है, ठीक है। तो करके देख देते हैं। तो टोटल जब हमने किया तो कितना हो जाएगा यहाँ पर, ये हमने कर दिया यहाँ पर, यहाँ पे कर देते हैं थ्री एक्स प्लस में इलेवन, ठीक है, और यहाँ पे हो जाएगा हमारा टू एक्स, ये माइनस का सेवन है, ऐड कर रहे हैं इसे, ठीक है। तो थ्री एक्स टू एक्स इतना हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा five x plus minus minus, ठीक है। तो यहाँ पे seven eight nine ten eleven four हो गया। अब बड़े के आगे कौन सा साइन है, प्लस का साइन है, तो प्लस का साइन आ गया, that means हमारा करेक्ट ऑप्शन जो है वो ए है, five x plus four. Next बोला है फाइव की पावर टू, ठीक है, फिर वो थ्री है, तो इस केस में क्या होता है, ये दोनों नंबर जो होते हैं वो मल्टीप्लाई हो जाते हैं, ठीक है। तो थ्री टू ज़ा सिक्स, तो फाइव की पावर सिक्स जो है वो करेक्ट आंसर है। Standard form of two double zero six eight जो है वो क्या होगा, तो बच्चों इसमें स्टैंडर्ड फॉर्म निकालने के लिए क्या करते हैं हम लोग, हमने जो एक नंबर छोड़कर जो अगला नंबर होता है उस, मतलब कि यहाँ पर हमने पॉइंट लगाना है, ठीक है। तो उससे पहले टू से टू के बाद पॉइंट लगाना, उसके बाद हम देखना है वन टू थ्री फोर, चार डिजिट है, तो टेन की पावर जो है वो फोर आ जाएगा, ठीक है। That means कि करेक्ट ऑप्शन जो है वो हमारा ए है। अगला आ जाता है ट्रू फॉल्स। इसमें बोला गया है a triangle can have three, can have sides three centimetre, four centimetre and ten centimetre. तो एक ट्रायंगल है उसकी साइड्स हो सकती है ये थ्री सेंटीमीटर, फोर सेंटीमीटर, टेन सेंटीमीटर। तो चेक करते हैं, तो इसके लिए जो है वो क्या किया करना है, हमने कोई भी दो साइड को उठाना है और वो जो है उनको जब आप ऐड करेंगे तो वो थर्ड साइड से बड़ा होना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले मैं थ्री और फोर को ही उठाती हूँ, सेवन हो जाएगा, पर वो टेन से बड़ा नहीं है तो ये गलत है, ठीक है। अगर इनकेस बड़ा होता ये टेन से तो फिर ये जो है वो मतलब ट्रू होता, ठीक है, यानी कि ट्रायंगल फॉर्मेशन हो सकती थी। नेक्स्ट बोला गया है दो राइट एंगल ट्रायंगल जो होते हैं वो हमेशा कॉन्ग्रुएंट होते हैं, तो ये हमेशा नहीं होता, तो ये फॉल्स है, ठीक है। फिर थ्री एक्स वाई और थ्री एक्स जो है वो लाइक टर्म्स है। अगर थ्री एक्स वाई में वाई ना लगा होता तो ये दोनों लाइक टर्म्स होते, बट यहाँ पर एक्स वाई है और दूसरी जगह वाई है तो ये लाइक टर्म नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो टू सिक्स, टू की पावर सिक्स, ठीक है, माई डिवाइडेड बाई टू की पावर टू। तो इस केस में क्या होता है, जब बेस जो है वो सेम होता है और डिवाइड हो रहा है तो वहां पे वो क्या हो जाता है, माइनस हो जाता है। तो सिक्स में से टू गया तो कितना होता है, फोर होता है, बट उसने हमें बोला है टू की पावर थ्री है, तो ये भी गलत है। देखो सारे आंसर जो है वो यहाँ पे गलत है, ठीक है। अगला जो फिल इन द ब्लैंक्स आपको दिया गया है, बोला है a triangle can have एक ट्रायंगल में कितने ऑब्ट्यूज एंगल हो सकते, कौन से होते हैं जो 90 डिग्री से ज्यादा का होता है और 180 से कम का होता है, ठीक है। तो अगर 90 डिग्री से ज्यादा का है इस तरीके से एंगल बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है अगर ये मान के चलते हैं हम 105 है, ठीक है, तो दूसरा जो है वो ऑब्ट्यूज हो ही नहीं सकता, दोनों दोनों एक्यूट एंगल है फिर, ठीक है, तो वन ही हो सकता है सिर्फ। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, ट्रायंगल एबीसी जो है वो कॉन्ग्रुएंट है ट्रायंगल एल एम एन के, जिसमें ए बी जो साइड है वो एल एम के इक्वल है, ठीक है। उसके बाद जो बी सी साइड है वो एम एन के इक्वल है, ठीक है, और जो ए सी है यानी ए सी जो है वो एल एन के इक्वल होगी फिर, ठीक है। तो इसने बोला ए सी अगर फाइव सेंटीमीटर तो एल एन कितना होगा, तो क्योंकि इक्वल है तो वो भी फाइव सेंटीमीटर का होगा। नेक्स्ट है एक रेगुलर पेंटागन है, ठीक है बच्चों, पेंटागन की साइड कितनी होती है, फाइव होती है, ठीक है, और पेरीमीटर क्या होता है, सम होता है, जितने भी साइड्स हैं उनका सम होगा, ठीक है। तो अगर पांच साइड है और एक साइड जो है वो एल सेंटीमीटर का है तो कितना बन गया, फाइव एल बन गया, तो पेरीमीटर जो है वो फाइव एल हो गया, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है आपका माइनस फाइव की पावर जो है वो ए माइनस फाइव अपॉन एट, उसकी पावर जो है वो जीरो है, ठीक है। तो बच्चों किसी की भी पावर अगर जीरो होगी ना तो वो नंबर जो है वो वन में कन्वर्ट हो जाता है, तो हमारा आंसर जो है वो वन है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाते हैं पार्ट बी पर, दो दो नंबर के क्वेश्चन है। क्वेश्चन फोर कह रहा है आपसे in given figure find the value of x, x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो जैसा हमने स्टार्टिंग में किया था कि ट्राइंगल का सम जो है वो 180 डिग्री होता है, ठीक है, वैसे ही हमने यहाँ पर लिख दिया x plus fifty three degree plus sixty degree is equal to one eighty degree. अब 53 डिग्री और 60 डिग्री कितना हो जाएगा, 113 डिग्री, ठीक है, is equal to one eighty degree. 180 degree में से ये 113 डिग्री माइनस कर दोगे तो कितना आ जाएगा, 67, ठीक है, यानी कि ये जो x है हमारा वो 67 डिग्री है। आगे बढ़ने से पहले अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती है, हमारी वीडियोस आपके लिए किसी भी तरीके से हेल्पफुल है तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि यहाँ पर इस तरीके का हेल्पफुल कंटेंट अपलोड होता रहता है। नेक्स्ट आ जाता है in given figure find the value of x. आपको यहाँ पर जो है वो x की वैल्यू जो है वो फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो एक प्रॉपर्टी होती है बच्चों जिसमें कि जो एक्सटीरियर एंगल होता है वो sum of interior opposite angle के, इंटीरियर यानी अंदर और उसके अपोजिट एंगल, ठीक है, सामने वाले एंगल्स के इक्वल होता है, ठीक है। तो अगर ये जो है वो 30 डिग्री है और ये जो है वो हमें सिंपल से पता चल रहा है ये 90 डिग्री का है, ठीक है। तो अगर ये 90 डिग्री का है तो इन दोनों को प्लस कर दो तो कितना हो जाएगा 120 डिग्री, तो वो इसके इक्वल हो जाएगा, ठीक है। अब आप इसको दूसरे तरीके से भी कर सकते हो, ठीक है। हमें पता है कि ट्रायंगल का जो सम होता है वो 180 डिग्री होता है, ठीक है। अब यहाँ पर नाइन वन ट्वेंटी डिग्री था तो 120 डिग्री 180 में से माइनस कर दिया, that means कि 60 डिग्री हो गया, ठीक है। ये यानी कि हमारा 60 डिग्री हो गया। अब x और इसको मिलाओगे जब 60 डिग्री को तो ये एक लीनियर पेयर है, है ना, तो 180 डिग्री बन जाएगा।
180 में से 60 माइनस कर दो तो 120 आ जाएगा, तो x जो है वो हमारा 120 हो गया। आपको जो भी तरीका इजी लगे आप वो कर सकते हो, वैसे आपके बुक में ये प्रेफर किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट है in given figure if A B जो है वो, ये पिक्चर दी हुई है आपको, जो ए बी है, ठीक है, वो इक्वल है ए सी के, ये सी पॉइंट है, ठीक है, और जो सी डी है वो बी डी के इक्वल है। तो हमने जो है वो प्रूफ करना है कि ये दोनों ट्राइंगल जो है वो कॉन्ग्रुएंट है, ठीक है, यानी कि ट्राइंगल ए बी डी और ट्राइंगल ए सी डी जो है वो कॉन्ग्रुएंट है, ठीक है। तो हमने क्या किया, ट्राइंगल ले लिया पहले ये दोनों। अब बच्चों दो चीजें तो हमें दी ही हुई है कि ए बी ए सी के इक्वल है, बी डी डी सी के इक्वल है। अब ए डी जो है वो हमें कॉमन दिख रहा है, दोनों ट्राइंगल जो है वो इससे मिले हुए हैं ना, तो ए डी कॉमन हो गया। तीन जो है वो चीजें हमें पता चल गई है, तो ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट हो गया। किस प्रॉपर्टी के थ्रू, एस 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 यानी साइड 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 के थ्रू, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, find coefficient of X Y Z. तो इसमें एक्स का कोएफिशिएंट जो है वो फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो एक्स यहाँ पे स्क्वायर है, तो यहाँ पर जो है हमें सिर्फ एक्स वाई जेड का पता करना है, तो क्या कितना आ जाएगा, फिफ्टीन एक्स आ जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है find sums of algebraic expression. आपने इनको ऐड करना है, दो तरीके हैं, ठीक है, एक है हॉरिजॉन्टल, दूसरा है कॉलम मेथड। तो पहले कॉलम मेथड कर लेते हैं। Three m plus two n हो गया, seven m minus eight n, two m minus n, ठीक है। तो यहाँ पर जो है वो इन दोनों को जब हमने सॉल्व किया तो एट एन और minus n, minus minus plus हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा नाइन एन, ठीक है, ये नाइन एन हो गया, बट साइन जो है वो किसका रह जाएगा, वो रह जाएगा माइनस का, ठीक है। तो माइनस नाइन एन में जब आपने टू एन जो है वो प्लस किया तो वो कितना हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस हो जाता है, तो वो माइनस सेवन एन हो जाएगा, क्योंकि बड़े के आगे माइनस का साइन है। और जितने भी एम है, क्योंकि सारे प्लस के हैं तो उनको प्लस कर दो, एक एम हो गया seven eight nine ten eleven twelve, यानी कि ट्वेल्व एम हो गया, ठीक है। अगला जो दूसरा तरीका है वो हमारा क्या है, आपने इन सबको ब्रैकेट को ओपन कर लेना है, ठीक है। प्लस है तो साइन चेंज नहीं होगा, तो हमने कर दिया three m, two m, seven m, eight n plus two m minus n, ठीक है। उसके बाद जो है जितने भी एम वाले वो हमने एक तरफ कर दिए और एन वाले जो है वो एक तरफ कर दिए। तो एम जो है इन सबको जो है वो टोटल कर दो, एन वाले में माइनस हो रहा है तो अगेन यहाँ पर जो है वो आपने क्या किया, एट एन और एन को जब आपने किया तो ये माइनस नाइन एन बन गया, उसमें टू एन जो है वो प्लस कर दिया तो प्लस माइनस माइनस होता है, तो ये कितना बन जाएगा माइनस सेवन एन। तो उसको टोटल करके आंसर कितना आ गया, twelve m minus seven n. अगला क्वेश्चन है कि अगर ए की वैल्यू आपको वन दी है, बी की वैल्यू माइनस टू दी है, तो A square minus B square कितना होगा, वैल्यू पुट कर दो बच्चों सिंपली, ठीक है। तो यहाँ पे जो है वो वैल्यू कैसे निकालेंगे हम, ए की स्क्वायर, ए जो है उसकी हमने वैल्यू रख दी वन का स्क्वायर माइनस जो बी की वैल्यू है वो है माइनस टू और उसका स्क्वायर करना था तो वो भी स्क्वायर कर दिया, ठीक है। तो माइनस टू का स्क्वायर कितना होता है, फोर होता है, प्लस का होगा फोर, ठीक है, बट यहाँ पे माइनस का साइन है तो माइनस का साइन आ जाएगा। वन में से माइनस फोर किया तो माइनस थ्री हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें आपको कहा गया है कि विच इज ग्रेटर नंबर, इसमें से कौन सा जो है वो बड़ा नंबर है, ठीक है, वो आपने फाइंड आउट करना है। तो उसको करने के लिए हमने क्या किया, फोर का क्यूब दिया है, तो क्यूब मतलब तीन टाइम, तो फोर को हमने तीन टाइम लिख दिया और उसको मल्टीप्लाई कर दिया, फोर फोर चार सिक्सटीन। और कुछ बच्चे क्या करते हैं, फोर को थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं, वो गलत है, ठीक है। तो फोर फोर चार सिक्सटीन और सिक्सटीन को फोर से किया तो सिक्सटी फोर हो गया। फिर थ्री की पावर फोर है, यानी कि थ्री को अपने फोर टाइम लिखना है। अब इसको मल्टीप्लाई कर दो, थ्री थ्री ज़ा नाइन, ठीक है, और थ्री थ्री ज़ा जो है वो नाइन हो जाता है, ठीक है। या इन दोनों को कर दिया तो भी नाइन हो गया, और थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन नाइन ज़ा एटी वन, तो एटी वन आ गया। अब इन दोनों में से कौन सा बड़ा नंबर है, एटी वन बड़ा नंबर है, तो एटी वन लिख दिया। अब एटी वन किस किसको सॉल्व करने पर आया था, थ्री फोर, ठीक है, थ्री की पावर फोर, तो वो लिख दिया, तो यानी कि थ्री की पावर फोर जो है वो बड़ा नंबर है, ठीक है। नेक्स्ट बोला है using law of exponent simplify and write the following in the exponential form. Exponential form में लिखना है इनको, ठीक है। बेस जो है वो सेम है यहाँ पर, ठीक है, तो बेस जब सेम होता है और मल्टीप्लाई हो रहा है तो जो इसके जो है वो एक्सपोनेंट्स होते हैं वो क्या हो जाते हैं, प्लस हो जाते हैं। तो इलेवन में फाइव प्लस किया तो कितना, सिक्सटीन हो गया, तो हमारा आंसर जो है वो माइनस सेवन, अब पावर उसकी पावर जो है वो सिक्सटीन आ जाएगी। नेक्स्ट आ जाता है पार्ट सी। हर क्वेश्चन जो है वो चार नंबर का है, कंस्ट्रक्शन दी गई है आपको, ठीक है, कि आपने एक ट्राइंगल जो है वो एक्स वाई जेड ड्रॉ करना है, जिसकी साइड जो है, ठीक है, जिसकी सारी साइड जो है वो फाइव सेंटीमीटर, और टाइप भी बताना है ट्रायंगल का कि ये कौन सा ट्रायंगल है। तो सबसे पहले देख लेते हैं सारी साइड जो है वो इक्वल है, दैट मीन्स कि ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है, ठीक है। अब इसको ड्रॉ कर कैसे करना है बच्चों, सबसे पहले आपने जो है वो एक रफ स्केच जो है वो हम ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। एक हमारी जो है वो लाइन है, ठीक है, वो है हमारा यहाँ पे एक्स, ये है वाई और ये है जेड, ये भी फाइव का है, ये भी फाइव का है और ये भी फाइव का है। उसके बाद हमने वाई जेड एक लाइन ड्रॉ करी फाइव सेंटीमीटर। तो उसके बाद हमने वाई पॉइंट पे बच्चों क्या करना है, हमने वाई से जो है वो कंपास में जो है वो फाइव सेंटीमीटर की मेजरमेंट भर के कंपास की नीडल वाई पे रखनी है, ठीक है, और एक आर्क जो है वो लगा देना है, ठीक है। उसी तरीके से हमने Z पे भी जो है वो फाइव सेंटीमीटर की मेजरमेंट भर के Z point से एक आर्क जो है वो लगा देना है, ठीक है। तो जहां पे ये इंटरसेक्ट करेगा वो हमारा x point हो जाएगा, और फिर x और y को मिला दो और x और z को मिला दो, तो हमारा ट्राइंगल जो है वो बनकर तैयार हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें आपको बोला गया है कि एक, तो इस क्वेश्चन में हमें बोला गया है कि ट्राइंगल एबीसी ड्रॉ करना है, एंगल सी हमें दिया हुआ है, ठीक है, और ए बी जो है उसकी मेजरमेंट दी हुई है हमें, और बी सी जो है वो थ्री सेंटीमीटर जो है वो बोला गया है। तो सबसे एक रफ स्केच ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है, जो कि है ट्राइंगल ए बी और सी का, ठीक है। जो ए बी है वो हमें फाइव सेंटीमीटर गिवन है, जो बी सी है वो थ्री सेंटीमीटर गिवन है, एंगल सी जो है वो नाइन्टी डिग्री का है, ठीक है।
तो 90 डिग्री जो है वो राइट एंगल बनना चाहिए था, ठीक है, यानी ये इस तरीके से बनेगा कुछ, ठीक है, कि ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये राइट एंगल हो गया एंगल सी पे 90 डिग्री का। तो इसको करने के लिए हमने सबसे पहले क्या किया, हमने जो है वो एक लेंथ ड्रॉ की, बी सी जो है वो 3 सेंटीमीटर की। उसके बाद 90 डिग्री के लिए हमने क्या किया, कंपास को जो है वो थोड़ा सा ओपन करके आपने यहाँ पे एक आर्क लगा देना है, ठीक है। जो पहला कट करोगे आप बिना कंपास को दबाए हुए, जितना आपने इस आर्क को ड्रॉ किया है ना उतना ही जो है वो मेजरमेंट भर के रखना है। इस पॉइंट पर आके जब आप पहला कट मारोगे तो वो 60 डिग्री का एंगल बनाएगा, जब दूसरा मारोगे वो 120 का बनाएगा, ठीक है। अब क्या करना है, इस पॉइंट से हमने एक आर्क लगा देना है यहाँ पर और इस पॉइंट से एक आर्क लगा देना है यहाँ पर, तो जो एक एंगल बनेगा वो 90 डिग्री का एंगल बनेगा, ठीक है। तो ये 90 डिग्री का एंगल बन गया हमारा, इस लाइन को आप ड्रॉ कर लेना, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, हमने बी पॉइंट से 5 सेंटीमीटर का मेजरमेंट जो है वो भरना है, ठीक है, और एक आर्क लगा देना है जो कि इस जो है वो सी जो लाइन जो हमने आगे ड्रॉ की है, ठीक है, उसको काटेगा। तो जहां पर भी ये काटेगा उसको जो है हम ए नाम दे देंगे और ए और सी जो है वो भी मिल गया हुआ है, बी ए मिल गया, तो ये ट्रायंगल जो है हमारा बनके तैयार है, ठीक है। तो यहाँ पे वीडियो खत्म हो जाती है। इनकेस आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन कीजिए, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। Thank you very much.